नेहा के साथ। नेहा, बताएँ कैसा रिएक्शन तब आया था कमोडिटी बाजार में और तब से अब तक, अब रीसेंट कूल ऑफ को भी देखें तो कैसा मूड माहौल रहा है?
दीप, मैं भी कुशल का लिंक सुन रही थी। बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि या तो यहाँ पर इंडाइसेस गिरे हैं या फिर चढ़े हैं, लेकिन सबसे ज्यादा ड्रामा हमने कमोडिटी स्पेस में होता हुआ देखा। ये मैं क्यों कह रही हूं, क्योंकि जैसे ही 24 फरवरी को युद्ध का ऐलान हुआ, जैसे ही रशिया ने आक्रमण कर दिया यूक्रेन पे, तेज गति से आप कोई भी कमोडिटी, कोई भी सेक्टर उठा उठाकर देख ले, agri, non agri, metal, soft commodities, grain, oil seed, सब में जैसे सबकी कीमतों में आग लग गई। सबसे ज्यादा तेजी हमने पहले दो हफ्तों में आते हुए देखी। हम लगातार हमारे दर्शकों को बताते भी रहे कि 7, 8 और 9 मार्च यहां पर या तो अधिकतर कमोडिटीज ने अपने रिकॉर्ड स्तर छुए, मल्टी वीक हाइज पर चली गई, या तो बावन हफ्ते के उच्चतम स्तर छुए। कुछ ऐसी कमोडिटीज थी, मिसाल के तौर पर नेचुरल गैस, जिन्होंने अभी कुछ समय पहले ही अपने मल्टी ईयर हाइज 10-14 साल की ऊंचाइयां छुई हैं। कच्चे तेल ने बहुत परेशान किया जब 140 डॉलर के करीब 14 साल की ऊंचाई पर चला गया था, और एग्री कमोडिटीज में भी स्ट्रेंथ देखने को मिली। क्विकली बता देती हूँ, नेचुरल गैस यहां पर ट्रिपल डिजिट परसेंटेज में हमने मजबूती आते देखी जब 120 परसेंट भाग गया था। निकिल, एक और ऐसा अपवाद साबित हुआ कि 8 मार्च को हमने एक फ्रीक प्राइसेस ऊपर जाते हुए देखे, ऑलमोस्ट एक लाख डॉलर प्रति टन का लेवल छू लिया था। जिस तरह की स्क्वीज का डर मार्केट में बन गया था तो एलएमई को तो ट्रेड ही बंद करना पड़ा। वहां पर ऑलमोस्ट चार billion dollar worth wipe out हो गए थे, अभी भी उसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है। तो इस तरह की स्ट्रेंथ हमने बनते हुए देखी। अब ये तेजी क्यों आई है, फटाफट मैं ये बता देती हूं। रूस और यूक्रेन ये कमोडिटीज के सबसे बड़े प्रोड्यूसर्स में से आ जाते हैं। फिर चाहे आप मेटल ले लें, एनर्जी ले लें, एग्री कमोडिटीज ले लें, तिलहन ले लें, सबकी कीमतों सबके बड़े प्रोड्यूसर्स में से आ जाते हैं। इस वजह से एक डर बन गया कि अब सप्लाई की किल्लत हो जाएगी। फ्रेट प्राइसेस बढ़ गए, शिपमेंट्स को लेकर डिले होने लगी, और उसी वक्त हमने देखा था कि यूरोप में पावर, इलेक्ट्रिसिटी, इन सब के प्राइसेस थे वो ऑलरेडी रिकॉर्ड स्तर पे थे। तो ये पूरा एक डर बन गया और कीमतें भाग गई। लेकिन अब जो गिरावट दिख रही है कमोडिटीज में, जैसे फिसलपट्टी पे वो अब फिसलते चले जा रहे हैं। कई कमोडिटीज एनर्जी स्पेस में देखा जाए तो कुछ कुछ कूल ऑफ हुआ है, 10 से 22-23 परसेंट तक का कूल ऑफ हमने हाई से बनता हुआ देखा है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यहां पर दीपांशु ये रही है कि आप मेटल और एग्री स्पेस को देखें तो चढ़े तो जितना चढ़े, लेकिन गिरावट जो है वो तिगुना चौगुना अब देखने को मिल रही है और ये गिरावट थमने का नाम नहीं ले रही है। मेटल एग्री स्पेस में सबसे ज्यादा गिरावट दिख रही है और गिरावट की वजह भी मैं आपको बता देती हूँ। दरअसल कच्चे तेल की कीमतों में हमने करेक्शन देखा तो उससे जुड़े हुए काफी सारी कमोडिटीज यहां पर गिर गई। चीन में कोविड महामारी के प्रतिबंध फिर से लग गए हैं, अमेरिका में इन्फ्लेशन का डर है, फेड चेयर जेरोम पावेल साहब कह चुके हैं कि महंगाई को टैकल करने के लिए वो हर मुमकिन प्रयास करेंगे, ब्याज दरें सेंट्रल बैंक बढ़ाते चले जाए, तो ऑल इन ऑल मांग को लेके एक बार खतरा बनता हुआ दिख रहा है और ये बड़ा कारण है कि इतनी तेजी दिखाने के बाद अब कमोडिटी मार्केट में अक्रॉस गिरावट देखने को मिल रही है।
तो।